दोस्तों एक्टवा 6G का जो इंजिनरल होता है वो कहां से चेंज होता है उसके बार में आज हम बात करेंगे यह देखिए यह जो एक्टवा 6G मॉडल है लेटिस्ट मॉडल है दो यह तेईस मॉडल है यह यहां पर इसका शेल्फ वड़ा जो है पहले नीचे आता था ठीक है तो इसका जो एक्टवा 6G का इंजिनरल कहां से चेंज होता है वो हम आज को आप बताने वाले हैं पहले वाली जो एक्टवा होती थी अपताक आती थी उसका यहां से इंजिनरल डलता था और जो इंजिनरल चेंज करने के मतलब जो बोल्ट रहता था यहां वाले पार्ट प पहले मौड लाते थे वहां उनपर यहीं से इंजिनोर डालता है तो इसका जो इंजिनोर चेंज करने का ड्रेन प्लग दिया गया कमपणी ने इस तर्फ नहीं दिया यह जो दिया है जहां से इंजिनोर हम निकालते हैं वह बड़ा गोल्ट जो दिया है वह एक्टिवा के साइट दिया है जिसकर फूटरेस्ट होता है यह बड़ा यहां पार 12 नंबर का गोल्ट दिया गया है इसको 12 नंबर का जो है गोटी जाँ पाना जाँ चाबी बगएरा कुछ भी आप लगा सकते हो उससे यह फूल जाएगा यहां से निकलता है यह देखिए यह 12 नंबर का गोल्ट दिया गया है जो ऐसा बोल्ट दूसरी तरफ आता था लेकिन आप 6G मॉडल में जो है इसकी सेड़ चेंज कर दी गया है यह जो किक लीवर की साइड है यहां फूटरेस्ट की तरफ हम कह सकते हैं इस तरफ इसका जो इंजिन निकालने का बोल्ट दिया गया है तो यहां से इसका पूरे का पूरा इंजिन ओल जो है बाहर आ जाएगा और इसमें साड़ेशे सो एंबल जो है इंजिन डलता है इससे पहले जो मॉडल आते थे एक्टिवा के उनमें 800 ml जहां साड़े 700 ml और इंजिन डालता था औ यहीं से इंजिन ओल इसका जो है डालेगा तो यह थी आज की वीडियो 6G में इंजिन ओल कहां से निकालते हैं तो आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में हमें जुरूर बताईएगा